जेब्रानिक्स जेब KM2100 मल्टिवीडिया कीबोर्ड इसे खरीदा है हमने अमाजान से लगभग 350 रुपे में 300 से 300 रुपे के बीच ये उपलब्द रहता है सबसे सस्ता कीबोर्ड अभी तो यही उपलब्द है अमाजान पे तो यहां देख रहे हैं इसका डबा अमाजान की पेकिंग यहां डबे के पीछे लिखा हुआ है मैनुफेक्ट्र डॉन जेनरिक नेम कंट्री ओफ ओरिजिन 499 रुपे की MRP लिखी हुई है और डैमेंशन लिखा हुआ है और यहां लेफ्ट साइड बोल्ड में इसके कुछ फीचर्स लिखे हुए हैं प्लग औन प्ले 114 की कीज, Modular Design, UV Coated Keys और USB Interface यहां UV Coated Keys से मतलब है कि जो Keys की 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 गई है वो Ultra Wallet Race से की गई है क्या होता है कि कीबोड को बहुत जादा यूज करने पर उसके अक्षर जो उसके उपर छपे होते हैं वो मिट जाते हैं तो उनको बचाने के लिए UV Coating की जाती है उससे क्या होता है कि Scratch जो है वो कम पड़ते हैं कभी कवार नम हातों से गिले हातों से भी हम कीबोड को टेच कर लेते हैं तो वाटर के effect के कारण भी जो है वो अक्षर मिट जाते हैं तो यह UV Coating उससे भी हमें बचाता है यह तो हो गई UV Coating के बारे में छोटी से जानकर यहां देखिए हमने दिये हुए है Caps on num lock scroll lock आई अब यहां पीछे की तरफ देखते हैं तो पीछे की तरफ यह देखिए दो क्लिप्स दिये हैं इसके अंदर हमें dedicated rupees का भी सिंबल मिल जाता है चार नंबर का जो की है उसके उपर यहां पर आप देख सकते हैं कि rupees का symbol बना हुआ है control alt 4 जब हम न्यूटन की पोती नूटन के चौथे नियम के अनुसार USB पोर्ट कभी एक बार में नहीं लगता है तो इस keyboard के एक फीचर में यह बताया गया है कि यह soundless keyboard है तो चलिए इसका sound check कर लेते हैं और फटा फट दो लाइन में कर देते हैं इस keyboard का review आए यहां पर caps की num lock की और scroll lock की इसको बत्ती जला करके चेक कर लेते हैं तो यह तीनों green होगा इसका मतलब की keyboard जो है वो अच्छे से connect हो चुका है फटा फट कर देते हैं इसका review इसका जो plastic है वो काफी कम जो प्लास्टिक है अगर keyboard गिर जाता है टेबल पर से आप से चूट के फिसल के तो यह टूट जाए दोस्तों आज की इस वीडियो के लिए इतना है मिलते गली वीडियो में किसी आने जान करें के साथ तब तक लिए बाबाए चाहें जा भारत